जय माता दी। दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने जा रहा हूं फेंगशुई के एक बहुत ही सौभाग्यशाली वस्तु कछुए की। जिस प्रकार वास्तुशास्त्र में कछुए को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है, उसी प्रकार हमारे हिंदू शास्त्र में भी कछुए को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है, क्योंकि भगवान विष्णु का एक कश्यप अवतार भी हुआ था। इस कारण से हम कछुए को बहुत धार्मिक भी मानते हैं। इसको घर में या ऑफिस में रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार कछुए को घर या ऑफिस में रखकर इसका पूर्ण लाभ उठा सकें। कछुआ न केवल धन प्राप्ति में सहायक होता है, बल्कि ये लाइफ में आने वाली कई तरह की परेशानियों से बचाता है। फेंगशुई में इसके बारे में विस्तार से बताया गया है। कहा जाता है कि कछुआ मनुष्य को सबसे अच्छा मित्र होता है। यही वजह है कि अगर इसे घर में रखा जाए तो यह व्यक्ति को हर तरह की परेशानियों से राहत दिलाता है। इसके लिए आप कछुए को पाल भी सकते हैं या फिर फोटो और प्रतीक घर में रख सकते हैं। आइए जानते हैं कि कछुआ किन किन परेशानियों से राहत दिलाता है। नंबर एक, नौकरी में तरक्की पाने के लिए। अगर किसी व्यक्ति को प्रोफेशनल लाइफ में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा हो या फिर नौकरी ना मिल रही हो तो फेंगशुई के मुताबिक घर में कछुआ पालना चाहिए। अगर आप ना पालना चाहें तो कछुए का प्रतीक भी रख सकते हैं। खास तौर पर पीतल का कछुआ रखें तो यह काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। नंबर दो, अगर धन संबंधी परेशानी हो तो फेंगशुई फेंगशुई के मुताबिक अगर किसी को धन संबंधी परेशानी हो तो उसे क्रिस्टल का कछुआ रखना चाहिए। ऐसा करने से आमदनी में तो वृद्धि होती ही है, साथ ही धीरे धीरे धन संबंधी परेशानियां दूर होने लगती हैं। नंबर तीन, शत्रुओं से परेशान हो। अगर किसी को बार बार विरोधियों का सामना करना पड़ रहा हो और तमाम कोशिशों के बावजूद अगर विरोधी परेशान करना न छोड़ रहे हो तो आपको घर में कछुआ का प्रतीक उत्तर दिशा की ओर रखना चाहिए। फेंगशुई के मुताबिक प्रतीक न हो तो कछुए का फोटो भी लगा सकते हैं। नंबर चार, नकारात्मक को दूर करता है। फेंगशुई के मुताबिक घर में कछुआ रखने से नकारात्मक दूर होती है। इसके अलावा यह घर को बुरी नजर से भी बचाता है। इसलिए घर में कछुआ या उसका प्रतीक रखें, इससे घर में सुख शांति का वास होता है। फेंगशुई कहता है कि इसके लिए घर के मुख्य द्वार पर कछुए का चित्र लगाना चाहिए।
घर के अंदर आप कछुए को उत्तर या उत्तर पूर्व या उत्तर पश्चिम में रख सकते हैं। ये ख्याल रखें कि कछुए का मुंह घर के अंदर की तरफ रखें और कछुए को थोड़े पानी में रखें और इस पानी को निरंतर बदलते रहें। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।